शाज़िया इल्मी, किसी को समझ नहीं आ रहा है, हमारे ही देश के नेता, हमारे ही देश के विपक्षी दल, हमारे ही देश में बना एक विपक्षी गठबंधन जिसकी सारी पार्टियों का प्रतिनिधित्व देश भर की विधानसभाओं में, देश की संसद में है, ऐसे अपने ही साथी दलों को आतंकियों से उनकी तुलना करना, अंग्रेजों से उनकी तुलना करना, शाज़िया इल्मी ऐसा क्यों?
जी।
कहां तक शोभा देता है हमें ये?
देखिए, india नाम रख लेने से कोई india आ, के, आ, का, का, के लिए हिमा, हितैषी हो जाएगा या उसके फ़ायदे को सोचेगा, इसको इस इस बात को का उदाहरण देते हुए, इस बात को बताने के लिए प्राइम मिनिस्टर जी ने ये बात कही है। और उससे ज़्यादा बढ़कर मैं आपको बता दूं, वो जो लोग जो india को india ही नहीं समझते, क्योंकि ये वही राहुल गांधी हैं जो कहते हैं india एक देश नहीं है, एक समूह है प्रदेशों का। ये वही कांग्रेस है जो अर्जी लगाती है पाकिस्तान में कि हमारे देश में कैसे बदला जाएगा प्रधानमंत्री। ये वही लोग हैं जब Balakot Airstrike होती है तो इन्हें भारत की सेना पर यकीन नहीं होता। ये वही लोग हैं जो जान, जाते हैं बाहर के एनजीओज के पास, बाहर के parliament में और गुहार लगाते हैं कि भारत में डेमोक्रेसी ख़त्म हो गई है, कुछ आप कीजिए। तो जाहिर सी बात है, सिर्फ india नाम रखने से इंसान इंडियन नहीं होता। और इसी बात को बहुत ही तफसील से अच्छी तरह से बताया है उन सारी ऑर्गेनाइजेशंस का नाम लेकर, चाहे वो ईस्ट इंडिया कंपनी हो, चाहे वो Indian Mujahideen हो, चाहे वो इंडियन नेशनल कांग्रेस हो, क्योंकि हम सब जानते हैं कि 1885 में एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने उसका उसको फाउंड किया था। तो ये सब में क्या नाम में india था, लेकिन ये india के लिए थी और कितनी इंडियन थी, इनकी क्या तासीर थी, क्या था जाहिर, क्या है बातिन, क्या है बाहर, क्या है अंदर।
मतलब शाज़िया इल्मी, अब आप और प्रधानमंत्री और बीजेपी विपक्षी दलों को इंडियन भी नहीं मानते, इंडियन भी नहीं है ये आपके हिसाब से?
ये अपने को इंडियन मानते हैं, ये अपने को इंडियन मानते हैं? इससे पहले ये सवाल पूछिए, जब ये भारत की सेना पर, भारत के parliament पर, भारत के सुप्रीम कोर्ट पर, भारत के इलेक्शन कमीशन पर, भारत के आर्मी पर, भारत के सेना अध्यक्ष को सुबह शाम गाली बकते हैं और जवाब मांगते हैं और यकीन नहीं करते, तो ये खुद कितने इंडियन हैं आप बताइए। और जब ये india का नाम बाहर जाकर खराब करते हैं और बाहर की सरकारों से, बाहर की सरकारों से, बाहर की सरकारों से गुहार लगाते हैं।
शाज़िया, लेकिन मुझे मुझे वाकई यकीन नहीं हो रहा है शाज़िया, मुझे यकीन नहीं हो रहा है। जैसा मैंने पहले कहा, अपने ही देश के सांसदों को, अपने ही देश के सांसदों को, अपने ही देश के विपक्षी दलों को हम आतंकियों से तुलना कर रहे हैं। यहां आ गई है राजनीति आज, आतंकी है हमारे विपक्षी दल।
Indian Mujahideen है वो।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। लेकिन मेरा सवाल ये है, नहीं नहीं, वो आप अपने देखिए, आप अपने शब्द मेरे मुंह में ना डालिए क्योंकि वो आपके शब्द हैं। प्रधानमंत्री ने साफ साफ कहा है कि ये सब कंपनियों में इंडियन नाम था, पीएफआई में इंडियन नहीं है, Indian Mujahideen में इंडियन नहीं है, तो आप कितने इंडियन हैं ये जाहिर करेंगे आप अपने इंडियन होने से। Handsome is what handsome does, एक बहुत बड़ा प्रॉवर्ब है ये अंग्रेजी का, कि आपके काम से आपकी बात जो झलकती है।
मतलब आतंकियों से तुलना नहीं की प्रधानमंत्री ने, आप ये कह रही हैं? विपक्षी दलों की तुलना आतंकियों से पीएम ने नहीं की है।
मैंने मैंने जो प्रधानमंत्री, मैंने साफ साफ आपको बताया है प्रधानमंत्री ने क्या कहा है और किस कॉन्टेक्स्ट में कहा है, और वो कॉन्टेक्स्ट बिल्कुल सही है। जब राहुल गांधी जाते हैं विदेश में और कहते हैं parliament में उनको बोलने नहीं दिया जाता, जो कि सरासर झूठ है, और जब वो कहते हैं कि भारत में डेमोक्रेसी खत्म हो गई है, वो भा, वो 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 इंडियन वो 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 india वो india के हित में नहीं बोलते।
नहीं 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 नहीं, एक सेकंड, नहीं नहीं शाजिया, नहीं नहीं, थोड़ा सा क्लैरिटी दे दीजिए ना। मतलब आपने तुलना नहीं की ना, आपने आतंकियों से तुलना नहीं की,
देख, तुलना शब्द आप इस्तेमाल कर रहे हैं ना, प्रधानमंत्री ने जो कहा वो कहा, प्रधान वो, वो आपके शब्द हैं, तुलना आपका शब्द है, मैं आपके एजेंडे में जवाब क्यों दूं?
आतंकियों से तुलना हुई या नहीं हुई? अरे भाई मेरे शब्द नहीं है। Indian Mujahideen मैंने नहीं कहा, ईस्ट इंडिया कंपनी मैंने नहीं कहा, पॉपुलर फ्रंट ऑफ india मैंने नहीं कहा।
तुलना तो आपका शब्द है ना। नहीं नहीं, मैंने आपको साफ साफ बताया, नहीं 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 नहीं, तो पर तुलना शब्द आपका है, पर तुलना शब्द प्रधानमंत्री ने तो नहीं कहा, पर वैसे ही पर प्रधानमंत्री ने तुलना शब्द कहा, प्रधानमंत्री ने इनको आतंकवादी कहा, लेकिन उन्होंने मोदी जी को हिटलर जरूर कहा, इन्होंने मोदी जी को आतंकवादी जरूर कहा।
मतलब तुलना नहीं हुई ना, मतलब तुलना नहीं हुई,
तुलना आपका शब्द है, आप बताइए, आप अपना, आपका शब्द है, आप उसका, आप, आप उसका समीकरण तय कीजिए, मैं क्यों तय करूं?
मतलब तुलना नहीं की ना आपने।
आप तय कीजिए कि इसके क्या मतलब है, आप बताइए, आप समझिए इसको, आपका शब्द है, आप अपने शब्द से समझना चाह रहे हैं, आप अपने, नहीं नहीं, आप क्यों समझाऊं?
भाई एक वाक्य में मुझे बताइए, विपक्षी गठबंधन india का नाम एक वाक्य में Indian Mujahideen, East India Company, Popular Front of India लेने का क्या मतलब है?
मैं मैं एक, मैं एक वाक्य में, मैं एक वाक्य में क्यों समझाऊं? मैं एक वाक्य में, मैं एक वाक्य में कह रही हूं कि india नाम लगाने से कोई इंडियन नहीं हो जाता, और पूरा देश जानता है कि देश में टुकड़े टुकड़े करने वाली जो जो संस्थाएं हैं उनका साथ कौन दे रहा है, कौन खड़ा होता है इन लोगों के साथ, जब वो कहते हैं शर्जील इमाम के साथ और कन्हैया कुमार के साथ।
ओके, मतलब इंडियन नहीं है ये, india गठबंधन के सहयोगी इंडियन नहीं है, india गठबंधन में शामिल विपक्षी दल इंडियन नहीं है,
इंडियन नेशनैलिटी तो इंडियन होगी, नेशनैलिटी इंडियन होगी उनकी, लेकिन क्या उनके का, उनके का, उनके करतूतें कैसी हैं, उनके कारनामे कैसे हैं, उनके कर्म कैसे हैं, वो इंडियन है, वो इंडियन है जी बिल्कुल।
मतलब वो देशद्रोही हैं, इंडियन नहीं है, विदेशी हैं या देशद्रोही हैं?
आप फिर से इस बात को कह सकते हैं।
ओके, देशद्रोही हैं, लेकिन आतंकियों से तुलना नहीं की, ईस्ट इंडिया कंपनी से तुलना नहीं की, पीएफआई से तुलना नहीं की, ये मान लूं मैं?
विदेश में जा, विदेश, विदेश में मैंने देशद्रोही मैंने देशद्रोही शब्द इस्तेमाल नहीं किया। मैंने कहा देश को, देश में देश को टुकड़े टुकड़े करने वालों के साथ इनका साथ रहा है। मैं ये भी साथ में कहूँगी कि देश में जितनी भी संस्थाएं हमारी हैं उनके खिलाफ इन्होंने बार बार, एक बार नहीं बार बार इनको, इनके खिलाफ एक प्रश्न चिन्ह लगाया है, और देश में नहीं बल्कि बाहर, देश के बाहर विदेशी सरजमीने में लगाया है, और विदेशी ताकतों से, और विदेशी ताकतों से, विदेशी ताकतों में, विदेशी ताकतों को हस्तक्षेप करने क्या, विदेशी ताकतों को आप समझ नहीं पा रहे, हम सब समझ गए।
इसका मतलब ये थोड़े है शाजिया कि आप पूरे विपक्षी गठबंधन को आतंकी करार दे देंगे, आतंकियों से तुलना कर देंगे। जिसने भी वो बयान सुना उसे तो यही समझ में आ रहा है। शाजिया, इसका मतलब यही है।
आप समझ नहीं पा रहे मानव, सब समझ गए। india में सब लोग समझ गए कि कौन कितना इंडियन है और वो समझ गए प्रधानमंत्री क्या कह रहे हैं। सिर्फ आप समझ नहीं पा रहे हैं मानव जी।
नहीं नहीं, जो मैं समझ पा रहा हूं मैंने आपको बताया, मैं ये समझ पा रहा हूं प्रधानमंत्री ने india गठबंधन की तुलना Indian Mujahideen, ईस्ट इंडिया कंपनी, Popular Front of India से की है।
लेकिन मैं आपको बता दूं कि सब समझते हैं। जब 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 देश की बर्बादी के देश की बर्बादी की दुहाई देने वाले लोगों के साथ कुछ पार्टियां खड़ी होती हैं, जब देश की नहीं, सुनिए सुनिए सुनिए, वही मैं आपसे कह रही हूँ ना कि india लगा देने से नाम और अपने को india I N D I A के लिख देने से I stop full stop D full stop N full stop D full stop I full stop A full stop लगाने से आप इंडियन नहीं हो जाएंगे।
ये मुझे समझ में आ रहा है। मैं समझ गया, मैं समझ गया, मैं समझ गया।